नमस्कार आप सब का स्वागत है बिग बॉस 11 में इस हफ़ते वीकेंड का वार एपिसोड में सल्मान खानसुद शशी कपूर के याद करते नजर आए उन्होंने शो में शुरुआत में ही शशी साहब को शदान जली दी शो में बिग बॉस की तरफ से कंटे स्टेंट हितें तेजवानी को एक स्पेशल गिफ्ट मिला जिसके तहे तो गर में कुछ टाइम के लिए उनकी बेटी बेटा मिलने पहुंचे जिनके साथ उन्होंने टा का टांग खींची सल्मान ने इस दोरान कहा कि बंदगी माल दीव और हिना के वह फ्रेंट रॉकी जए सवाल हॉलिडे के लिए बैंक चले गए हैं दोनों अकेले आप लोगों के बगेर एंजॉय कर रहे हैं इसलिए दोनों ने यहां शो में बने रहने के लिए आप लोगो को कहा है सल्मान ने ही नहीं रोके उन्होंने बिग बॉस की भी टांग खींची वेहिना से बातचीत के दोरान बोले बिग बॉस की तो गरले प्रेंट है नहीं एक आंग है अब उन्हें कौन समझाए प्यार हो भी जाए तो इसके लिए पूरे शरीर की ज़रूरत पड़ती है सल्मान के इस पनी अंदाज को सभी कंटे स्केंट एंजोय करते नजर आए। सल्मान ने शो में अर्शी खान की जम कर क्लास लगाई। दरसल हाल ही में सभी कंटेसटेंट को एक फैमिली लगजरी टास्क दिया गया था जिसमें एक एकर सभी कंटेसटेंट के पेरेंज़ घर में आये थे इसी बीच जब अर्शी के पिताशों में आये तो शिल्पा उन से रिस्पेक तक्खुली बात करती दिखी लेकिन शिल्पा की मा के आने पर अर्शी का बेहिवियर ठीक नहीं था इसी बात को लेकर सलमान ने उनकी क्लास लगाई सल्मान के इतना कहने के बाद भी अर्शी ने एक नहीं सुनी और वे खुद को ही सही बताती नजराई अर्शी ने सल्मान ने रिपलाय में ये तक कह दिया आपको सल्मान सिर्फ मेरी गलतियां दिखती हैं शिल्पा की नहीं इस बाद पर उन्हें पीछे से कंटेस्टेंट रोकते भी दिखे लेकिन अर्शी ने किसी की नहीं सुनी